हमको भय क्यों होता है, इसके बारे में सोचो थोड़ा। तो भय इसलिए होता है कि हमने किसी और की कल्पना की। देखो, भय हमेशा हमसे अन्य जो होता है ना उसका होता है। एक मिनट हाँ।
हम्म।
तो देखिए, हमें हमें अपने आप से भय नहीं लगता है, बराबर है।
हम्म।
जिसको हमने अपने मैं में सम्मिलित किया है उससे हमें डर नहीं लगता है। जैसे अगर हम दोनों एक दूसरे के मित्र हैं,
हम्म।
आपने मुझे अपना मित्र माना है, तो फिर मुझसे आपको किसी प्रकार का भय नहीं होगा।
ओके। राइट।
लेकिन अगर आपने मुझको अपना मित्र नहीं माना है या फिर आप मुझे जानते ही नहीं, तो उसके कारण भय हो सकता है। तो भय होने के लिए किसे किसी दूसरे व्यक्ति की आवश्यकता है या किसी दूसरी वस्तु की आवश्यकता है और उसके बारे में हमारे मन में अज्ञान की आवश्यकता है। अगर हमें ज्ञान है उसके बारे में तो फिर भी भय नहीं होता है। यानी देखो कि बचपन में अगर हमने किसी गर्म वस्तु को हाथ लगाया तो हमारा हाथ जलेगा। तो हमको पता चल गया कि ये गर्म वस्तु है तो इसको हाथ नहीं लगाना चाहिए और हाथ लगाएँगे तो फिर हाथ जल सकता है, तो इसलिए हम उससे फिर चार हाथ दूर रहते हैं, उसको हाथ नहीं लगाते हैं।
राइट।
ऐसा होता है ना। लेकिन डर पैदा नहीं होता क्योंकि हमने अग्नि का जो स्वरूप है उसको समझ लिया, उसका ज्ञान हो गया।
हम्म। राइट।
जब तक ज्ञान नहीं होता है तब तक भय हो सकता है, ठीक है।
हम्म।
दूसरा ऐसा है कि समझ लो हम एक दूसरे को जानते नहीं हैं और मैंने ऐसी कल्पना कर ली कि राम से मुझे किसी प्रकार का कष्ट हो सकता है या किसी प्रकार का कुछ खतरा है,
हम्म।
तो जब तक मैं जानता नहीं हूं तब तक मैंने जो कल्पना की है वो कल्पना मुझे सच लगती है। लेकिन जब मैं राम के बारे में जानता हूं तो फिर उसके बाद वो भय जा सकता है। ऐसा है। तो हमारे मन में भय हमेशा जो होता है वो दूसरे के बारे में होता है। ये हमने एक समझ लिया अभी के लिए, ठीक है। अभी ये समझने का प्रयत्न करेंगे कि जो हम हमसे अन्य मानते हैं वो सही है या नहीं, ये मान्यता सत्य है या असत्य है, इसके बारे में हम विचार करेंगे।
अभी देखो कि हम दोनों एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, ऐसा हमको लग रहा है ना?
राइट।
तो क्या हो रहा है कि आपको आपके स्क्रीन पर या आपके डिवाइस पर मेरा चित्र दिखाई दे रहा है और कान में आवाज़ आ रही है, दो बातें हो रही हैं।
राइट। हम्म।
यानी क्या हो क्या रहा है मैं बता रहा हूँ अभी इसको, इसका कंप्लीटली साइंटिफिक एनालिसिस, ठीक है।
हम्म।
प्रोसेस क्या हो रहा है कि हमारे स्क्रीन के सामने, हमारे स्क्रीन पर हमें एक आकृति दिखाई दे रही है, शेप, और उस आकृति में कुछ रंग दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये जो आकृति है और ये जो रंग है, इनसे जो प्रकाश की किरणें हैं वो बाहर निकल रही हैं और वो हमारे आँखों के अंदर जो रेटिना होता है उस पर एक प्रतिबिंब तैयार कर रही है, और वो जो प्रतिबिंब है वो उल्टा तैयार होता है।
हम्म।
यानी ये जो मुझे दिख रहा है चेहरा,
हम्म।
इसका उल्टा प्रतिबिंब मेरे
आँख के रेटिना में होता।
रेटिना पर तैयार हो जाता है। इसके बारे में तो सुना होगा, साइंटिफिक है ये, हम्म?
राइट। सुना है, साइंस में पढ़ा है अभी।
पढ़ा है ना। अच्छा, उसमें क्या, उसके बाद क्या होता है कि वो जो प्रतिबिंब है वहाँ से एक संवेदना मस्तिष्क में या हमारे ब्रेन में जाती है, और वहाँ पे जो विजन सेंटर है, दृष्टि का जो एक कोना होता है, उस कोने में किसी प्रकार का एक अनुभव हमें होता है अंदर से। वो अनुभव जब होता है तब हमें पता चलता है कि हमारे सामने कुछ वस्तु है। यह है प्रक्रिया। समझ में आ रही है?
हम्म।
अभी मुझे बताओ कि अनुभव किस बात का हो रहा है?
हम्म।
अनुभव तो केवल उसका हो रहा है जो हमारे मस्तिष्क में जो संवेदना हमको हो रही है उसी का अनुभव हो रहा है ना।
हम्म। राइट।
मेरा अनुभव कहाँ हो रहा है? अनुभव उसका हो रहा है, लेकिन उस अनुभव को मैंने विक्रम पत्तरकी ने ये नाम दिया है क्योंकि मुझे जानते हो इसलिए। जो मुझे नहीं जानता होगा
हम्म।
उसको क्या, हाँ भाई ये कोई आदमी है, ये बात कर रहे हैं। ये दृष्टि का हो गया। अब ध्वनि के बारे में बात करेंगे।
हम्म। हम्म।
ध्वनि का क्या हो रहा है? यहाँ से निकल रहा है,
राइट।
इसमें जा रहा है माइक्रोफोन में, और फिर यहाँ से सैटेलाइट के माध्यम से और पुणे में जा रहा है, और वहाँ से आपके डिवाइस से उसका रूपांतर फिर से ध्वनि में हो रहा है।
हम्म। राइट।
क्योंकि जो जा रहा है वो ध्वनि नहीं जा रहा है, वो तो कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जा रही
हम्म। हम्म।
है ना, मतलब किसी प्रकार की ऊर्जा जा रही है, किसी प्रकार की लहरें जा रही है।
राइट। हम्म।
ध्वनि नहीं जा रही है, ध्वनि का रूपांतर लहरों में हुआ है और वो लहरें जा रही हैं सैटेलाइट के माध्यम से आपके पास। वहाँ पे आपका डिवाइस उसको डिकोड करके फिर से उसको ध्वनि में रूपांतरित करता है। वो ध्वनि आपके कान के अंदर जाता है और पर्दा जो है वो हिल रहा है। फिर क्या हुआ? फिर उस ध्वनि का फिर से रूपांतर हुआ लहरों में और वो लहरें जा रही है कान के अंदर से हमारे मस्तिष्क में। वहाँ पे जो ऑडियो सेंटर है, ध्वनि को ग्रहण करने की जो जगह है, वहाँ जाकर के कुछ संवेदना हो रही है और उस संवेदना का मुझे अनुभव हो रहा है, समझे?
राइट।
और उस संवेदना को मैंने हिंदी भाषा कहा और उसी संवेदना को मैंने मुझसे कोई बात कर रहा है अमेरिका से ऐसा समझा। समझ में आया सब? प्रक्रिया क्या हुई?
राइट।
आँखों के माध्यम से हमें जो ग्रहण हुआ या कानों के माध्यम से हमें जो ग्रहण हुआ, उसकी जो संवेदना मेरे मन में हुई, उस संवेदना को मैंने नाम और रूप ये दोनों दिए।
हाँ।
अब बताओ कि बाहर जो जगत मुझे दिखाई दे रहा है, प्रतीत हो रहा है, ऐसा लग रहा है, उसका अनुभव मुझे कहाँ हो रहा है?
राइट।
उसका अनुभव तो मुझे मेरे अंदर हो रहा है।
ब्रेन।
और जब तक वो अनुभव मेरे अंदर मुझे होता नहीं है, जब तक मेरा मन उसको ग्रहण नहीं करता है, तब तक वो बाहर का जगत है या नहीं है उसके बारे में मुझे पता ही नहीं चलता है। यानी अगर मैं बात करता भी रहूँ और आपके मन में उसको ग्रहण नहीं हो रहा, आपके मन ने उसको ग्रहण नहीं किया, तो मैं बात कुछ भी करूँ, कितनी भी करूँ, लेकिन समझ में कुछ नहीं आएगा,
राइट, मेरा ध्यान नहीं है क्योंकि मैं अभी जैसे कॉलेज में प्रोफेसर पढ़ा रहे हैं पढ़ा रहे हैं और मैं क्रिकेट मैच के बारे में सोच रहा हूँ, तो तो मेरा ध्यान वहाँ पे है।
ध्यान नहीं है। हाँ, यानी क्या कि हमारा मन जो है वो कहीं और लगा हुआ है।
तो उस केस में क्या होगा, वो कुछ भी पढ़ाए मेरे को कुछ अभी पूछेंगे कि खड़ा हो गया कि मैंने कौन से टॉपिक पे बात कर रहा था, I will not able to tell him, right?
हम्म, Correct. तो अभी जो मैंने बताया वो ध्यानपूर्वक सुना,
कुछ यस सर, सुना मैंने।
समझ में आया?
हाँ।
और जो सुन रहे हो वो सुनते सुनते ध्यान कहीं और नहीं जा रहा है।
राइट।
क्यों नहीं जा रहा है? क्योंकि जो सुना जा रहा है वो मन में जा रहा है और उसका परिणाम हो रहा है।
Right. And second thing I want just wanted to add, because since it is related to, because uh, मेरे लिए काफी ये इम्पोर्टेंट रखता है कि मैं अपने इस प्रॉब्लम को uh, कितना जल्दी से सॉल्व करूँ।
बताइए।
तो जो कुछ भी मेरे को नॉलेज और डॉक्टर्स या साइकोलॉजिस्ट कुछ कोई भी बोलता है तो then मेरा अटेंशन जो रहता है और ज्यादा और रहता है, because I am serious about this. अभी जैसे कोई ची, कोई चीज है कि ये प्रोफेसर पढ़ा रहे हैं तो मैं बुक में भी पढ़ लूँगा, तो मैं इतना सीरियस नहीं रहूँगा उसमें, तो मैं उतना अटेंशन दूँगा नहीं।
करेक्ट।
तो इसलिए what you are, I mean जब भी मैं इंटरेक्ट करता हूँ तो मैं पूरा कोशिश मेरे रहते कि I absorb hundred percent whatever is telling.
Correct. तो ये इस तरह से अगर उसको सुनोगे और इस तरह से उसको ग्रहण करोगे तो जो पुस्तकों में हमने सालों लगा दिए पढ़ करके समझने में लिए, समझने के लिए, वो सारा आधे एक घंटे में ग्रहण हो सकता
Right.
अगर ध्यानपूर्वक सुनोगे तो। समझना है सिर्फ इसको, करना कुछ नहीं है।
Right.
हुँ? ये देखो, ये मेरा हैंड ग्लव है, मैं ये कंप्यूटर चलाते समय इसका उपयोग करता हूँ। इसका रंग नीला है, ठीक है।
Right.
इसके बाद क्या करना है? कुछ नहीं करना है, समझ में आ गया,
Okay. Okay okay.
that's all. तो जो है वस्तु उसको अगर हम ठीक तरह से समझ लेंगे अच्छी तरह से, तो उसके बाद में करना कुछ नहीं है, उसका उपयोग कर सकते हैं।
Okay.
यानी ये हाथ में पहनने का एक जुराब है और उसको मैं लगाता हूँ। मैं जब कंप्यूटर पे काम करता हूँ तो कंप्यूटर का जो सरफेस होता है वो ठंडा होता है, तो ये हाथ को ठंडा ना लगे इसलिए मैं इसको पहनता हूँ।
Okay.
तो इसमें से मेरे उंगलियां बाहर है, लेकिन यहाँ जो हाथ रखता हूँ तो फिर हाथ को ठंडा नहीं लगता है।
Okay. Right.
ये उपाय है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो अभी हमको क्या समझ में आया अभी तक कि जगत का दर्शन मुझे बाहर है ऐसा लग रहा है, ऐसा दर्शन हो रहा है, लेकिन उसकी अनुभूति मुझे मेरे अंदर हो रही है। समझ में आ रहा है?
Right.
अभी मुझे बताओ कि आज तक जगत का अनुभव मुझे कैसा हुआ है? ऐसी ही संवेदनाओं के रूप में मुझे जगत का जो अनुभव है वो अनुभव केवल मेरी इंद्रियों ने मुझे जो संवेदनाएं दी हैं और मेरे मन ने जो संवेदनाएं ग्रहण की हैं उनका सबका जोड़, यही मेरी जगत के बारे में जानकारी है। इसके अलावा जगत के बारे में मेरे मन में क्या ज्ञान है? कुछ भी नहीं है।
Right. मतलब कि आप ये बोलना चाह रहे हो कि जो आपकी इंद्रियां हैं, जो आपने जो फाइव इंद्रियां,
इंद्रियां और मन उसके पीछे, मनःषष्ठानि इंद्रियाणि
राइट, मन इन the sense, मन इन the sense आप ब्रेन बोल रहे हो, राइट?
प्रकृति स्थानी कर्षति। मन यानी मन सटल है, brain is an organ.
Okay.
मस्तिष्क जो है वो एक अवयव है, it is just an organ. Brain is an organ just like your heart is an organ, hand is an organ, eyes are an organ. This is the physical organ, ठीक है।
Correct.
तो उसके पीछे जो मन है वो मन सूक्ष्म है,
सो मन पे आपका मन मतलब आप सोल की बात कर रहे हैं?
स्थूल नहीं। नहीं नहीं नहीं, मन की बात कर रहा हूं मैं, सोल की बात नहीं कर रहा हूं।
ओके।
देखो, मन और आत्मा और सोल और ये और वो, ये सारा का सारा जो है ना, इन शब्दों का हमें ठीक तरह से अर्थ नहीं पता होता है।
हम्म। Right, agree.
जब हमें उन सारे शब्दों का अर्थ ठीक से पता चल गया तो उसके बाद क्या होगा कि मैं जो बताने का प्रयत्न कर रहा हूँ, मेरे मन में जो विचार है वो विचार वैसा का वैसा अपने मन में आ सकता है।
हम्म।
हमारी इस चर्चा का उद्देश्य क्या है, तात्पर्य क्या है, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मेरे मन में जो विचार है, मुझे जो समझ में आया है वो वैसा का वैसा आपको समझ में आए, इसके लिए ये चिंतन चल रहा है, है ना?
हम्म। राइट। हम्म।
तो भाषा जो है, हिंदी भाषा, ये इन विचारों के आदान प्रदान का एक माध्यम है केवल।
हम्म। राइट।
मेरे मन में जो शब्द है वो वाणी से प्रकट हो रहा है, और वाणी से प्रकट होने के बाद आपके मन ने उसको ग्रहण किया और उस वाणी का फिर से भावना में या विचार में परिवर्तन हुआ और समझ आया, उसकी अनुभूति हुई।
राइट। राइट।
ये है प्रक्रिया। जब मेरे मन में जो विचार है और मेरे मन में जो स्पष्टता है, मैं जो बताने जा रहा हूं उसके बारे में उतनी स्पष्टता अगर आपके मन में आ जाए तो फिर क्या होगा? मुझे जिस प्रकार से किसी भी प्रकार के भय की अनुभूति नहीं होती है, उसी प्रकार से आपको भी किसी भी प्रकार के भय की अनुभूति नहीं होगी। और हमको केवल ये समझना है, केवल समझना है।
ओके।
अगर हम इसको ठीक तरह से समझ लेंगे तो फिर भय पूरी तरह से चला जाएगा, हमेशा के लिए। जाना ही चाहिए। क्योंकि पहला हमने क्या कहा था? पहला हमने ये कहा था कि भय हमेशा किसी अन्य का होता है,
अन्य का होता है, राइट।
लेकिन जिसको मैंने अन्य माना है उसका अनुभव मुझे कहाँ हुआ है? मेरे अंदर हुआ है।
राइट।
और मेरे अंदर मुझे जो जो अनुभव हुए हैं अब तक, उसके अलावा जो मुझसे अन्य है ऐसा माना है मैंने, उसके बारे में मुझे क्या ज्ञान है? कुछ भी नहीं है।
राइट।
अभी मुझे बताओ, दूसरा प्रश्न है,
हम्म।
बाहर जो मुझे जगत दिख रहा है वो है बिंब यानी ओरिजिनल, और मेरे मन में जो पड़ रहा है वो है प्रतिबिंब यानी मिरर इमेज।
ये सच है, या मुझे जो अनुभव में आ रहा है
हम्म,
वो सच है, वो है बिंब, और बाहर जो दिखाई दे रहा है वो है प्रतिबिंब। इन दो में से क्या सच है बताओ, बता सकते हो?
गेस कर सकता हूँ सर।
करो ना।
I think the first one, मतलब कि जो बाहर हो रहा है वो है बिंब, that is ओरिजिनल।
वो सत्य है। हाँ,
राइट।
और जो मन में हो रहा है उसका प्रतिबिंब है, that is the mirror image, ऐसा समझा है।
उसके बाद
ठीक है, नो प्रॉब्लम।
राइट।
पर जैसा बाहर है वैसा ही प्रतिबिंब मेरे मन में पड़ रहा है कि नहीं है, इसके बारे में हर व्यक्ति को अलग-अलग अनुभव आता है।
राइट, इंटरप्रिटेशन जो है वो अलग अलग हो सकता है।
हाँ, क्यों होता है?
राइट।
क्योंकि हमारी इंद्रियाँ जो है ना, उनका जो, उनकी जो ग्रहण करने की क्षमता है, जिसको हम कहेंगे सेंसिटिविटी, हम्म? इंद्रियों से विषयों को ग्रहण करने की जो क्षमता है, जो सूक्ष्मता है, वो हर व्यक्ति की, हर इंद्रिय की अलग-अलग हो सकती है, और उस पर निर्भर करता है कि ग्रहण क्या हो रहा है। So perception is dependent upon the sensitivity of the instrument of perception. अभी इसका मैं उदाहरण देता हूँ, यानी समझ में आ जाएगा, एकदम समझ में आ जाएगा। हम्म? अगर हमने अभी याद करो, हम बीएससी केमिस्ट्री के लैब में जब थे तो हमें लैब में जाकर के कोई प्रयोग करने पड़ते थे, तो उसमें अगर हमने किसी पाउडर को लिया और उसका हमको वजन करना है,
राइट।
हम्म? वजन करना है, कैसा करेंगे? उसको हम थोड़ा सा लेंगे और वो केमिकल बैलेंस जो होता है उस पर डालेंगे, पर उससे पहले वो केमिकल बैलेंस को जीरो करना पड़ता है। याद आ रहा है, है ना?
राइट। हाँ, वो जो उसको उसको साइड से
हाँ, एक बटन दबाना पड़ता है तो फिर वो रीडिंग आता है जीरो।
राइट।
फिर हम उसके ऊपर थोड़ा पाउडर डालते हैं एक कटोरी में व्हाटएवर, और फिर जितनी पाउडर अपने को चाहिए उतनी ले लेते हैं। फिर वो पाउडर को बराबर हंड्रेड मिलीलीटर्स ऑफ वाटर में डिसॉल्व करते हैं, यानी फिर उसका वो एक मेजरिंग फ्लास्क होता है, उसमें हम मेजर करते हैं, फिर वो अपने को वन नॉर्मल या वन मोलर सोल्यूशन तैयार हो गया। इस तरह से हम करते हैं ना प्रयोग,
राइट। करेक्ट करेक्ट।
ठीक है। तो अगर वो जो केमिकल बैलेंस है उसका जीरो हमने ठीक से सेट नहीं किया तो फिर क्या होगा कि गलत उत्तर आएगा ना,
इनकरेक्ट मेजरमेंट हो गया।
इनकरेक्ट मेजरमेंट होगा। यानी क्या हो गया कि हमें, मुझे अगर एक ग्राम पाउडर NaCl, उसको मुझे उसका तोल, नाप तोल करना है, लेकिन उसका जीरो बराबर नहीं है, तो वो एक ग्राम नहीं आएगा, वन पॉइंट समथिंग आएगा या फिर जीरो पॉइंट समथिंग आएगा, एक ग्राम नहीं आएगा, बराबर है।
राइट। राइट। करेक्ट।
तो जब मैं किसी भी वस्तु को समझने का प्रयत्न करता हूँ, उसको ग्रहण करने का प्रयत्न करता हूँ, तो जो मेरा ग्रहण करने का इंद्रिय है उसकी जो सेंसिटिविटी है वो बराबर होनी चाहिए, नहीं तो ग्रहण नहीं होगा बराबर। दूसरा उदाहरण देता हूँ।
राइट।
ये पहला तो हमने केमिस्ट्री लैब में से समझ लिया, राइट?
मतलब राइट, आप ये आप बोलना चाह रहे हो कि एक होता है ना कि अ, आदमी थोड़ा सा बायस्ड हो जाता है, मतलब बायस्ड मतलब कि जैसे कि मेरे दिमाग में है कि लेट से योगा से चीजें अच्छी होती हैं, तो जो भी योगा वाली बात बताएँगे तो मैं उसको अलग वे में लूँगा। अगर जो लेट से मैं कुछ बोलूँगा कि ये चीज खराब है, लेट से alcohol, alcohol is bad for, तो मतलब एक आदमी का जैसे आपने जो सारी बात बताया और मैं एक मेरे अंदर एक अपना ओपिनियन है, तो उसके हिसाब से आदमी फिर वो इंद्रियाँ और अपना ब्रेन है उस हिसाब से उसको प्रोसेस करता है, राइट?
सवाल ही नहीं आता है।
That's
ऐसा ही तो, यही तो समझना है ना अपने को। इसलिए मैं ये समझाने की प्रक्रिया क्या है कि अपने मन से डर हमेशा के लिए जाना चाहिए, क्योंकि हमने क्या सुना था एडवर्टाइजमेंट में, डर के आगे जीत है।
राइट।
<laughs> तो अगर हमें भय के बारे में ठीक तरह से समझ में आ जाएगा ये है क्या, तो फिर उसके बारे में हमारे मन में जो अयोग्य या अनुचित मान्यताएँ हैं वो सारी की सारी मान्यताएँ अपने आप नष्ट हो जाएँगी।
Right.
ऐसा हो जाएगा ना, फिर उसके बाद में भय की कोई आवश्यकता नहीं है। तो देखो दूसरा उदाहरण, दूसरा उदाहरण ऐसा है कि हम पुणे में अगर कहीं चाय पीने जाते हैं ना, तो पुणे में चाय को चाय नहीं कहा जाता है, पुणे में चाय को अमृत तुल्य कहा जाता है,
Right.
अमृत के बराबर
राइट.
ऐसा कहा जाता है। तो चाय को अमृत तुल्य केवल पुणे में ही कहा जाता है, ऐसा, या पुणे में बहुत ज़्यादा कहा जाता है, बाहर कहते होंगे लेकिन पुणे में मैंने हमेशा चाय को अमृत तुल्य कहा जाता है ऐसा देखा है।
हाँ हाँ। हम्म, हम्म,
ठीक है, ये अमृत तुल्य चाय बहुत मीठी होती है चाय, है ना?
हम्म, हम्म,
अभी मुझे बताओ कि अगर ये अमृत तुल्य मीठी चाय पीने से पहले हमने एक चम्मच चीनी खा ली,
हम्म, हम्म,
तो फिर उसके बाद वो चाय मीठी लगेगी?
हम्म, उतना उतना मीठा नहीं लगेगा, मतलब क्योंकि आपने पहले से ही आपके राइट स्वीट पहले से ही है तो वो उतना नहीं लगेगा।
चीनी खा रखी है। हाँ, तो क्या हुआ कि जो हमारा स्वीट टेस्टिंग का जो टेस्ट बड था ना,
हम्म,
यानी मधुर रस को ग्रहण करने के लिए रसना में जो एक केंद्र होता है,
हम्म,
उस केंद्र को मैंने उसका जो जीरो था वो रीसेट किया।
हम्म।
समझ में आ रहा है?
राइट।
तो उसके ऊपर जो पाउडर डाल रहे हैं <laughs> उसका उत्तर बराबर नहीं आ रहा है।
हम्म।
समझ में आया?
हम्म।
तो जगत के स्वरूप का ग्रहण होने के लिए ठीक तरह से उसको ग्रहण करने वाली जो हमारी इंद्रियाँ हैं और उसके पीछे वाला हमारा जो मन है वो बराबर सेट हुआ हुआ ना होता होना चाहिए ना।
करेक्ट।
उसका जीरो बराबर सेट होना चाहिए, नहीं तो नहीं होता,
हाँ जीरो। हाँ नहीं तो इनकरेक्ट मेजरमेंट हो जाएगा।
इनकरेक्ट मेजरमेंट आएगा। यानी क्या होता है कि मेरे मन पर मेरे पूर्व अनुभवों के जो संस्कार हुए होते हैं उन संस्कारों के कारण मेरे मन का जो जीरो है वो रीसेट हो चुका है। कैसे हुआ है? मैं पुरुष हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ, मैं भारतीय हूँ, मैं कानपुर का हूँ, मुझे मेरे पास इतनी बड़ी नौकरी है, मुझे इतनी बड़ी तनख्वाह मिलती है।
हम्म। राइट।
ये सारे जो है ना संस्कार, इसके कारण ये मन रीसेट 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 यानी अपसेट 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 हो जाता है।
हम्म।
उसको हमको रीसेट करना है, अपने स्वरूप में वापस लाना है।
हम्म।
क्योंकि ये सारे जो है ना अभी जो मैंने बताया ये सारी उपाधियाँ हैं। इसको कहते हैं उपाधि। उपाधि यानी सुपर इम्पोजिशन, ठीक है?
हम्म। पद पद मतलब कि एक अ, अपने को उपाधि।
हाँ करेक्ट, उपाधि यानी पद हो गया, करेक्ट।
हम्म।
तो देखो, जब अब जब हम रात को सोते हैं, अभी सो जाओगे थोड़ी देर में, तो रात को सोने के बाद में मुझे ये पता होता है कि मैं पुरुष हूँ, मैं कानपुर करने वाला हूँ, हम्म?
हम्म।
मेरे पास इतनी बड़ी नौकरी है, मेरे गराज में बाहर गाड़ी खड़ी है। किस बात की याद रहती है? सारे के सारे तो हमने छोड़ दिए, है ना?
हम्म।
क्योंकि <laughs> इन सब उपाधियों को हम कब ग्रहण करेंगे? जब मैंने पहली उपाधि ग्रहण की कि ये देह मैं हूँ। क्योंकि ये सारे के सारे जो बाद वाले हैं बडीज, ये कब तैयार होते हैं? जब मैंने पहले ये ग्रहण किया और पहले ये मान लिया कि ये देह मैं हूँ, तो ये देह पुरुष का है, ठीक है? ये देह कानपुर में पैदा हुआ था, ये देह ऑफिस में जाके काम करता है, देह के साथ मन भी होता है, पर वो मन और देह ये दोनों जो है ना, ये हमारे गाढ़ निद्रा में, डीप स्लीप अवस्था में चले जाते हैं। तभी जाकर के तो निद्रा का अनुभव होता है ना, नहीं तो हो ही नहीं सकता।
हम्म।
अगर हमारे मन में इन सब बातों से छुटकारा नहीं मिलता है तो हम नींद में जा ही नहीं सकते।
हम्म,
और नींद जो है, निद्रा जो है, वो हर व्यक्ति को चाहिए होती है। क्यों चाहिए होती है? क्योंकि निद्रा में हमें आराम का अनुभव होता है। आराम का अनुभव क्यों होता है? क्योंकि निद्रा में हमारे मन से अन्यत्व की जो भावना है वो पूरी तरह से मिट जाती है। अभी क्या हो रहा है कि जागृत अवस्था में हम एक दूसरे से बात कर रहे हैं, तब अन्यत्व की भावना हो रही है ना,
हम्म,
कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ और आप मुझसे बात कर रहे हो,
हम्म,
ऐसी भावना हो रही ना, ऐसा अनुभव हो रहा है।
राइट।
लेकिन अनुभव क्या हो रहा है? अनुभव तो केवल अपने अंदर ही हो रहा है। और जो अनुभव अंदर हो रहा है, जिस संवेदना का अनुभव मुझे अंदर हो रहा है, उसको मैंने, मैं किसी से बात कर रहा हूँ, इसकी उपाधि चढ़ा दी। समझ में आ रहा है
राइट।
कि ऊपर से जा रहा है?
नहीं नहीं, समझ में आ रहा है जो आप बोल रहे हैं कि जैसे कि अभी हम लोग बात कर रहे हैं तो जो मेरे को जो एक्सपीरियंस हो रहा है, ठीक है, मैं कि किसी अन, अन्य व्यक्ति से बात कर रहा हूँ और ये अन्य व्यक्ति जो है तो वो डॉक्टर विक्रम सर हैं और वो हमसे बात करके
हाँ, समझाने की कोशिश कर रहे हैं।
कोशिश कर करेक्ट।
हाँ, ये सब अनुभव हो रहा है, लेकिन अनुभव केवल तीन वस्तुओं का हो रहा है, रूप, आकृति, रंग, ये दोनों को नेत्र ग्रहण कर रहे हैं, और ध्वनि जिसको कान ग्रहण कर रहे हैं।
राइट।
इन तीनों ही वस्तु का अनुभव हो रहा है, बाकी कुछ नहीं हो रहा है। इसके आगे का जो है वो सारा इन तीनों संवेदनाओं के अनुभव पर अध्यारोपित है।
अच्छा।
सोचो इसके बारे में, यही तो हो रहा है, इतना क्लियर है, समझ में आ रहा है?
हाँ, ये
तो ये जो गाढ़ निद्रा की जो अवस्था है, अभी जो हम इसका अनुभव करेंगे कुछ घंटों बाद,
हम्म, हम्म,
वो अनुभव राम दीक्षित का और विक्रम Pattarkine का अलग-अलग नहीं है। वो अनुभव हर व्यक्ति का एक ही होता है,
हम्म,
और न केवल मनुष्यों का किंतु पशुओं का देखिए, पशुओं का भी ऐसा ही अनुभव होता है।
एनिमल्स। हम्म,
तो जब हम इसको इस प्रकार से समझ लेते हैं,
हम्म,
फिर क्या होगा? फिर हमें ये पता चलेगा कि ये जगत बाहर है ऐसा प्रतीत हो रहा है, लेकिन उसका अनुभव मुझे मेरे अंदर ही हो रहा है। और अगर मेरा जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है मेरे अंदर का, उसको मैंने अगर ठीक से सेट कर लिया जीरो पर, तो फिर जगत जैसा है वैसा मुझे प्रतीत होगा और मेरे मन में उसका अयोग्य, अनुचित, गलत प्रतिबिंब नहीं पड़ेगा।
ठीक है, ऐसा होगा।
राइट। हम्म। हम्म।
अगर मुझे जगत के बारे में सही जानकारी हो गई तो फिर मुझे उससे किसी भी प्रकार के भय की कोई आवश्यकता नहीं।
हम्म। राइट।
अभी देखो फिर से एक बार, अभी दूसरा एक थ्रेड लेते हैं, दूसरी ओर से आकर के मैं समझाने का प्रयत्न करता हूँ।
हम्म।
हमने केमिस्ट्री में पढ़ा था कि जगत में जो वस्तुएँ हैं, सारी की सारी वस्तुएँ, वो कैसे तैयार होती हैं? तो उन वस्तुओं के अंदर अणु और परमाणु होते हैं, ठीक है, atoms, molecules, सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं ना, उसके बारे में हमने पढ़ा था।
मौलिक। राइट राइट।
तो उनकी रचना कैसी है? उनकी रचना ऐसी है कि जैसे सूर्यमंडल है ना हमारा, कि बीच में सूर्य है और सूर्य के
हम्म। आस पास चक्कर लगाते हैं।
आजू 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 बाजू में चक्कर लगाते हैं ग्रह। आजू बाजू में मतलब बहुत नजदीक तो नहीं है, बहुत दूर है।
ग्रह। हाँ, दूर दूर। हाँ, राइट।
उसी प्रकार से एटम जो है, अणु, उसकी भी रचना ऐसी ही है। उसमें भी क्या होता है कि बीच में एक केंद्र होता है, न्यूक्लियस।
ओके।
उस केंद्र में प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स, ये दो होते हैं, positively charged particles and neutral particles.
Yes.
और उनके अगल बगल में इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो चक्कर काटते हैं। ऐसा ही हमने पढ़ा था ना केमिस्ट्री में।
Right right.
Atom का जो स्ट्रक्चर है उसको इसी प्रकार से बताया गया है और ऐसा हमको पता है।
Right.
अगर आप पूछेंगे किसी केमिस्ट से या फिजिसिस्ट से कि आप मुझे बताएँ कि इस समय इस एटम में ये इलेक्ट्रॉन कहाँ पर है, तो वो क्या कहेंगे कि ये इलेक्ट्रॉन इस जगह पर होने की संभावना है,
Right, because it is moving.
probability है। हाँ, it is moving very fast, ठीक है ना।
Right.
और वो भी इतना, जैसे जब तक मैं उसको सोचता हूँ कि वो यहाँ होगा तब तक वो चार चक्कर आ-, काट, अ, काट करके फिर से वापस ये वहीं या और कहीं चला गया हो। इतनी शीघ्र गति से वो जा रहा है, ठीक है। अभी अगर मैं कहूँ कि राम, हम एक कागज पर एक चित्र बनाएँगे एटम का, तो क्या करोगे? बीच में एक न्यूक्लियस निकालोगे, फिर उसके बाद में ऐसा ऑर्बिट जैसा निकालोगे, कुछ सर्कल, उसमें दो तीन इलेक्ट्रॉन्स दिखाओगे ऑर्बिट के हिसाब से, पहले दो, फिर बाद में आठ, और बाद में जो कुछ भी होता है, बराबर है।
Right.
और हम पूछेंगे कि इस कागज पे क्या दिख रहा है अपने को, तो क्या बताओगे? बोलेंगे कि ठीक है, बीच में एक न्यूक्लियस दिख रहा है, बाद में इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं और ऑर्बिट्स दिख रहे हैं, ऐसा बताएँगे, ठीक है।
Right.
तो अगर उसका टू the scale हम लोग चित्र निकालेंगे, टू the scale, तो क्या होगा पता है? उस कागज में जो हम देख रहे हैं वो पॉइंट जीरो वन परसेंट भी नहीं होगा।
उससे कम होगा, क्योंकि उस साइज के हिसाब से।
ओके।
तो जैसे साइज ऑफ द न्यूक्लियस और उसके बाद में पहला ऑर्बिट, उसके बाद में दूसरा ऑर्बिट, जैसे ये सूर्य मालिका है ना, ऐसा ही है।
हम्म।
सूर्य बीच में, लेकिन उससे तो पहला ग्रह कितना दूर है, दूसरा ग्रह उससे भी दूर है, तीसरा ग्रह उतना दूर है, और प्लूटो तक जाते जाते तो आदमी बुढ़ा हो जाएगा,
हम्म।
है ना।
राइट।
तो what we are missing, जो हमको दिखाई नहीं दे रहा है, जिसके ओर हमारा ध्यान ही नहीं जा रहा है,
हम्म।
वो है आकाश।
ओके।
समझ में आ रहा है?
हम्म।
तो ये सारा का सारा जगत जो है ना, ये आकाशमय है। इसमें केवल आकाश ही आकाश है, उसमें छोटे छोटे एनर्जी पार्टिकल्स हैं। बिल्कुल छोटी जगह पे निगेटिवली चार्ज्ड और पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं, और इन दोनों को एक दूसरे के साथ रहना है, और वो रहते हैं, और उनका एक दूसरे के साथ मानो नृत्य चल रहा है।
हम्म।
उसको हम कहेंगे शिव शक्ति, हमारी पुस्तकों में लिखा है।
हम्म।
पर ये मैं शिव शक्ति की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल विज्ञान की बात कर रहा हूँ, आधुनिक विज्ञान की, जो हमें समझ में आता है और जिस पर ये सारा का सारा जगत आधारित है। तो सारा का सारा जगत जो है वो केवल पॉजिटिवली और निगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स का जो डांस है उसके ऊपर आधारित है, ठीक है।
राइट।
और मुझे बताओ कि हाइड्रोजन से लेकर के तो पूरा पीरियोडिक टेबल, सारे के सारे एलिमेंट्स, उनमें केवल यही तीन वस्तुएँ हैं, न्यूट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है ना।
ओके।
तो ये तीन प्रकार के जो कण हैं, पार्टिकल्स, वो किस प्रकार से एक दूसरे के साथ आते हैं, रहते हैं, और किस प्रकार से उनकी संख्या और रचना है, उस पर यह निर्भर करता है कि हम उस वस्तु को कहेंगे क्या।
हम्म।
तो नाम, रूप और उसके गुणधर्म जो होते हैं वो ये इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स किस संख्या में और किस प्रकार एकत्रित होते हैं उस पर निर्भर करते हैं।
हाँ, कौन सा स्ट्रक्चर है उनका?
लेकिन हाँ, स्ट्रक्चर, रचना कैसी है उसकी, तो
हम्म। हम्म।
है तो केवल आकाश ही, और उसमें भी केवल पॉजिटिवली चार्ज और निगेटिवली चार्ज, ये दो पार्टिकल्स हैं, फंडामेंटल पार्टिकल्स, और एक न्यूट्रल पार्टिकल।
हम्म।
ये तीनों के नृत्य से, तीनों जिस प्रकार से एक साथ आ रहे हैं, जुड़ रहे हैं, अलग हो रहे हैं, उस पर से ये तय होता है कि ये वस्तु है क्या, ठीक है।
गुड।
तो सोना भी अगर देखोगे ना, हेवी मेटल है वो, उसके अंदर भी वही वस्तु है,
हम्म। हम्म। राइट।
लेकिन वो सोने के रूप में प्रतीत हो रही है।
ये वस्तु हैंड ग्लव के रूप में प्रतीत हो रही है, इसमें भी वही वस्तु है। वस्तु सब जगह पर वही है, सब जगह पर वही है, इंग्रेडिएंट वही है।
इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट वही है, बट the way जो रिप्रेजेंटेशन है उसको अलग अलग है।
हाँ, जो उसका मैनिफेस्टेशन है वो अलग अलग है, प्रकटीकरण।
हम्म, हम्म,
क्यों अलग अलग है? क्योंकि अलग अलग प्रकार से वो एक साथ आए हुए हैं, इसलिए।
हम्म,
यानी हाइड्रोजन के दो और ऑक्सीजन का एक अगर एक साथ आते हैं तो क्या होता है कि उसके इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स का जो जोड़ है वो तो बराबर आ जाएगा गणित के हिसाब से,
हाँ, हम्म,
लेकिन हाइड्रोजन के गुणधर्म अलग अलग हैं, ऑक्सीजन के गुणधर्म अलग अलग हैं, और पानी का जो गुणधर्म है वो तो तीसरा ही है।
हम्म,
ऐसा कैसा होता है? तो इन तीन फंडामेंटल पार्टिकल से ये सारी की सारी दुनिया तैयार हो गई, बराबर है।
राइट।
लेकिन इस दुनिया का जो ज्ञान है वो मुझे कहाँ हो रहा है? वो मेरे मन में हो रहा है।
हम्म,
यानी इतनी सारी दुनिया को समझने के लिए केवल एक मन की आवश्यकता है, बराबर है ना?
हम्म,
तो ये जो सारा इस, इतना विस्तार पूर्वक सारा जगत तैयार हुआ है, उस जगत को मेरे मन में अपने आप ने समेट लिया है, ठीक है। अब देखो कि बाहर का जगत और मेरे मन में पड़ा हुआ उसका प्रतिबिंब, ऐसा ही हमने समझा ना अभी तक। आपने मुझे बोला, इसी समझ के इसी इसी मान्यता पर हम लोग आगे जाते हैं कि बाहर का जगत सत्य है और उसका जो मेरे मन में पड़ा हुआ प्रतिबिंब है वो प्रतिबिंब है, ठीक है।
राइट।
लेकिन मुझे बताओ कि दोनों एक दूसरे के ऊपर निर्भर हैं, अवलंबित हैं। अगर एक नहीं रहेगा तो दूसरा भी नहीं रह सकता।
राइट।
यानी क्या कि अगर मैं बात करता रहूँ फिर भी अगर अपने मन ने उसको ग्रहण नहीं किया है तो फिर कुछ भी समझ नहीं आएगा।
हम्म, राइट।
दूसरे तरफ से अगर मेरे मन में मेरे को समझ में नहीं आ रहा है तो बाहर है ऐसा मुझे समझेगा ही नहीं ना।
हम्म,
यानी हम जब सो जाते हैं तो क्या होता है, हमें जगत का अनुभव होता नहीं है क्योंकि हमारा मन सो गया,
राइट।
बराबर है ना। तो जगत होता होगा बाहर किसी और के लिए होता होगा, लेकिन मेरे लिए तो अदृश्य हो गया, मेरे लिए गायब हो गया, हो गया कि नहीं?
राइट। राइट राइट because कि हमारा जो हम एब्जॉर्ब करते हैं जो अपने इंद्रियों से, वो वो बंद हो गया है, तो अभी आ, सो गया आदमी।
हाँ, वो वो बंद, शट डाउन हो गया, दुकान बंद हो गई, सो गया आदमी, तो फिर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बराबर है।
राइट।
मुझे बताओ कि ब- मुझे समझ में आ रहा होगा, लेकिन जब तक आपको समझ में नहीं आता है तब तक आपके लिए वो है ही नहीं।
हम्म, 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 हम्म,
पहले हमने क्या समझा था कि जो अनुभव मुझे अंदर से होता है उसके अलावा मेरे जीवन में मुझे कुछ भी अनुभव नहीं है। सोचो, अभी तक हमारे जीवन की कहानी क्या है? अगर किसी ने पूछा कि अपनी कहानी बताओ, तो क्या बताओगे कि मेरा जन्म कानपुर में हुआ था, मैं मैं फिर वहाँ से वहाँ गया, फिर वहाँ मेरी वहाँ पढ़ाई हुई, फिर मैंने वहाँ से मास्टर्स किया भोपाल से, और फिर मैं अभी पुणे में रहता हूँ और मैं आपसे बात कर रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
ठीक है? ये सारी की सारी कहानी जो है वो अभी इस समय कहाँ है? कहाँ है? वो सारी की सारी कहानी अपने मन में है, स्मृतियों के रूप में।
आ, मेरे राइट।
बराबर है?
हम्म,
मेरे मन में मेरे जीवन की कहानी स्मृति के रूप में है, बराबर है?
हम्म,
अभी मुझे बताओ कि इस स्मृति में और समझो मैंने कल रात को कोई सपना देखा है, उसकी स्मृति में क्या फर्क है? समझ लो कल रात को मैंने सपना देखा कि सपने में मैं कहीं गाड़ी चला रहा था और कहीं चला गया और फिर वहाँ मैंने एक भयानक एक्सीडेंट देखा और फिर मैं घर आ गया। भगवान की कृपा से मुझे कुछ हुआ नहीं।
राइट।
ठीक है?
सो मतलब ऐसा है कि जो मेरा मेरा अ, मैंने जो भी पूरा एक्सपीरियंस किया, जो मेरा लाइफ का स्टोरी है, तो वो मेरा हकीकत में मैंने एक्सपीरियंस किया है, राइट।
हाँ।
और जो ड्रीम है अभी मेरे दिमाग में है, राइट, मेरे मन में स्मृति है, right.
अभी कहाँ है? हाँ, यानी वो स्मृति है इसके केवल। It doesn't exist right now, it doesn't exist in reality right now. अभी है क्या?
हाँ, इन राइट now नहीं है अभी तो, जो पास्ट में हो गया और उसको मैंने फील किया है, तो मेरे को वो ओरिजिनल लगता है कि कि मैं इस कॉलेज में गया था, मैं इन लोगों से मिला था।
नहीं है, चला गया। केवल जागृत अवस्था का जो अनुभव है, उसकी जो स्मृति है, उसको मैंने मेरे जीवन की कहानी समझ लिया है।
राइट।
पर इस समय वो अनुभव या वो कहानी केवल काल्पनिक ही है ना, क्योंकि अभी इस समय वो मेरे मन में केवल स्मृति के रूप में ही उपलब्ध है,
राइट।
वास्तविक नहीं है। ठीक है? कहने का अर्थ यह है, कहने का तात्पर्य यह है कि जिस प्रकार से स्वप्न, जब मैं स्वप्न से जाग जाता हूं तब मुझे पता चलता है कि वो स्वप्न था। जब तक मैं स्वप्न में होता हूं तब तक वो मुझे सच लगता है।
राइट।
क्योंकि जैसे देखो, अगर सपने में मेरे पीछे कोई शेर दौड़ता है तो मैं भी दौड़ता हूँ, क्योंकि मैं भी बचना चाहूँगा ना। और जब दौड़ते दौड़ते फिर मुझे पसीना आता है और मुझे मेरी जो धड़कन है वो चलने लगती है जोर से। ऐसा होता है ना।
राइट। और फिर अ,
और फिर जैसे ही वो शेर ने अपने आप पर छलांग लगा दी तो फिर मैं जाग जाता हूँ और फिर मैं उठता हूँ और फिर मैं सोचता हूँ अपने आप से कि अरे यार ये तो शेर सपना ही था, कहाँ खाया मुझे, मैं तो जिंदा हूँ, ना शेर है ना वो कुछ है।
नींद। हाँ। राइट।
ऐसा होता है ना कभी कभी।
हाँ, ऐसा होता है, मतलब कि ऐसा मेरे को लगा कि कभी बहुत ज्यादा नीचे खाई में गिर गया, ठीक है, जाए, हाँ हाँ, तो खाई में गिर गया तो हाँ, तो राइट।
ऐसा होता है ना कभी-कभी? लेकिन अभी तो मेरे सामने बैठे हो मस्त, कहाँ गिरे हो? नहीं गिरे। पर जब गिरते होते हैं ना तब हमको वो सच लगता है, क्योंकि जब हम जाग जाते हैं तो उसके बाद में क्या होता है कि हमारी दिल की धड़कन जो होती है वो तेज हो चुकी होती है, पसीना आ चुका होता है, ऐसा होता है।
राइट। हाँ।
तो क्या वो सपना झूठा था? बिल्कुल नहीं था। जब हम सपने में होते हैं तब सपना सच ही होता है,
हम्म।
ठीक है ना? उसी प्रकार से
वो बाद में हमको रे- बाद में हमको रियलाइज होता है कि अरे ये तो सपना था, ठीक है।
हाँ,
और जो अपना लाइफ स्टोरी है, तो मतलब परसेप्शन है कि जो लाइफ स्टोरी है ये मेरा ओरिजिनल, ये मैंने जिया है, तो ये मेरा एक्सपीरियंस है, ये मेरा मानना है। और दूसरा चीज मैं आपको अ, सो बोलना चाहता हूँ कि भाई मैंने दिल्ली में लाल किला देखा है, ठीक है, या आगरा में ताजमहल देखा है, तो वो मेरे इंद्रियों ने एक्सपीरियंस किया है, राइट। अभी आप इमेजिन करके आप बोलेंगे कि स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी अमेरिका में न्यूयॉर्क में है, राइट, तो उसको भी मैं मान लेता हूँ क्योंकि हमको मीडिया बता रहा है ऐसा, राइट। तो और वो भी ओरिजिनल है, हकीकत में है, वहाँ पे है, बट अगर जो आप बोलेंगे कि मैंने तो एक्सपीरियंस नहीं किया है, राइट, तो एक होता है कि एज्यूम कर लेना कि चीजें, और वैसे सपना क्या है कि हमने अ, ऐसा मेरा दिमाग ने इमेजिनेशन क्रिएट किया, एनवायरनमेंट क्रिएट किया और वहाँ पे मैं खाई में गिर गया, और जब मैं उठा तो मेरे को लगा अरे ये तो मतलब मेरे कहने का मतलब वो आर्टिफिशियल था, ये ओरिजिनल है, ऐसा मैं बोलना चाहता हूँ।
करेक्ट। तो देखो, हमारे जीवन का ये सारा जो अनुभव है ना, वो केवल हमारे मन में स्मृतियों के रूप में ही हमें उपलब्ध होता है। इसके अलावा हमारे पास कुछ अनुभव है ही नहीं, ठीक है?
राइट।
और इस समय जागृतावस्था अवस्था की जो स्मृति है वो और स्वप्नावस्था की जो स्मृति है वो, उन दोनों स्मृतियों में इस समय कोई अंतर नहीं है, दोनों स्मृतियाँ ही हैं। समझ में आ रहा है?
Right right.
तो इसका अर्थ क्या हुआ कि जागृतावस्था भी स्वप्नवत ही है। तो इसको आवश्यकता से अधिक महत्व देने की कोई आवश्यकता नहीं है। यानी जो हमें करना चाहिए जागृत अवस्था में वो हमने करना ही चाहिए। इसको कहते हैं हमारा धर्म। और जो धर्म है वो आयु के अनुसार बदलता है, या यानी आश्रम के अनुसार या वर्ण के अनुसार भी बदलता है। और जो हम सहजतापूर्वक कर सकते हैं जो हमें सहजतापूर्वक करना आता है किसी भी आयु में, या हमारे जो संस्कार हुए हैं हमारे ऊपर उनके कारण, उस प्रकार से हम अगर सहजतापूर्वक रह सकें तो क्या होगा?
हम्म।
तो हमारा जीवन जो है वो ठीक से चलेगा, हमारा भी जीवन ठीक से चलेगा और हमारे परिवार का भी जीवन ठीक से चलेगा, हमारे समाज का भी जीवन ठीक से चलेगा, हमारे देश का भी जीवन ठीक से चलेगा और सारे जगत का जीवन भी ठीक से चलेगा।
राइट।
तो इसको ठीक तरह से चलाने के लिए ये अगर हम समझ लें कि जगत जो मुझे बाहर दिखाई दे रहा है वो केवल मेरे मन का प्रतिबिंब है। बाहर का जगत और मेरे मन में जो पड़ा हुआ है वो एक दूसरे पर अवलंबित है। ये अगर एक नहीं रहेगा तो दूसरा नहीं रह सकता। ये समझ में आ गया आपने को।
हम्म।
तो ये दोनों जो हैं वो केवल प्रतीत हो रहे हैं क्योंकि मैं जागृत अवस्था में उनका अनुभव कर रहा हूँ।
हम्म।
किस तरह से कर रहा हूँ? क्षणिक, एक क्षण में हो रहा है, दूसरे क्षण में बदल रहा है। मैंने अभी जो दो मिनट पहले बताया था वो भी अभी कैसे पता है आपको? वो तो स्मृति के रूप में ही पता है,
राइट।
है ना? तो जो वर्तमान है, present moment, that is the only reality.
हम्म।
और आप मुझे बताओ कि आपने प्रेजेंट मोमेंट के अलावा किस वस्तु का अनुभव किया है? कर ही नहीं सकते। प्रेजेंट मोमेंट जो होता है ना, वर्तमान काल, उसके अलावा मैं किसी भी प्रकार के काल का अनुभव कर ही नहीं सकता हूँ। मेरा अनुभव केवल वर्तमान में ही हो सकता है।
राइट।
मेरा अनुभव भूतकाल में नहीं हो सकता है और भविष्यकाल में भी नहीं हो सकता। मेरा अनुभव केवल वर्तमान काल में ही हो सकता है।
राइट।
मेरे लिए वर्तमान ही केवल एक सत्य है। भूतकाल ये सत्य नहीं है, भविष्यकाल ये सत्य नहीं है। सत्य जो है वो केवल वर्तमान काल है।
हम्म।
समझ में आ रहा है?
राइट।
ये अगर हम पकड़ लेंगे ना बराबर, तो फिर क्या होगा कि भूतकाल का जो भूत है वो अपने कंधों से हम उतार देंगे और हमको उसका भय नहीं रहेगा। देखो, जो अब तक हो चुका है वो हो चुका है, वो अभी नहीं है। जो आगे आने वाला है वो जब होगा तब देखा जाएगा, आएगा तब देखेंगे, अभी तो नहीं है ना। मुझे बताओ कि भविष्य की मैंने अगर चिंता की कि मुझे कल ये करना है, परसों ये करना है, दस साल बाद ये करना है, सौ साल बाद ये करना है, अभी है क्या? नहीं है। तब तक मैं रहूँगा कि नहीं रहूँगा ये किसने बताया था?
कुछ गारंटी।
कोई गारंटी नहीं है। तो अभी मेरे हाथ में क्या है? अभी मेरे हाथ में ये है कि मेरे सामने जो काम है उसको मैं अच्छी तरह से करूँगा। और क्यों करूँगा? क्योंकि वो करने से मेरी चित्त शुद्धि होती है, उसको कहते हैं कर्मयोग। जब तक हम कुछ कर्म कर रहे होते हैं, उस कर्म को हमने कैसे करना है? कर्म को हमने इस प्रकार से करना है कि उसमें आनंद प्रकट हो और वो करते समय हम उसको दृढ़तापूर्वक ध्यान देकर करेंगे और उसमें से अच्छे से अच्छा काम करने का प्रयत्न करेंगे और फिर उसके बाद में जो उससे परिणाम निकलेगा, कर्म का फल, वो कर्म का फल जो प्रकृति के नियम होते हैं उसके अनुसार मिलेगा अपने को। यानी अगर मैंने ये फोन अपने हाथ में से नीचे डाल दिया तो प्रकृति के नियमों के अनुसार वो नीचे गिरेगा, शायद टूटेगा,
हम्म।
लेकिन वो नीचे गिराना है या नहीं गिराना है, या छोड़ना है या नहीं छोड़ना है अपने हाथ से, ये मेरे ऊपर निर्भर करता है ना। इसलिए कर्म पर मेरा अधिकार होता है, लेकिन कर्म फल पर मेरा अधिकार नहीं होता है।
हम्म। राइट।
अधिकार यानी कंट्रोल, नियंत्रण, अधिकार यानी हक, राइट, इसके हिसाब से नहीं है। मैं जो कर्म करता हूं उसका अधिकार यानी हक या राइट तो होता ही है मेरा। अगर मैं अच्छा कर्म करूंगा तो उसका मुझे अच्छा फल मिलेगा, अच्छा फल मिलेगा इसीलिए तो मैं कर्म करता हूं ना। तो कर्म करने के पीछे ये प्रेरणा होती है कि इस कर्म का जो फल है वो अच्छा होगा, मेरे लिए भी अच्छा होगा और मेरे परिवार के लिए भी अच्छा होगा, मेरे देश के लिए अच्छा होगा, सबके लिए अच्छा होगा। उसी कर्म से प्रेरित होकर के ही हम कर्म करते हैं। तो उस कर्म पर मेरा अधिकार यानी मेरा राइट बिल्कुल होता ही है, ठीक है, लेकिन अधिकार यानी कंट्रोल नहीं होता है। इन द सेंस कि अगर मैंने कुछ कर्म किया तो उसका जो परिणाम निकलेगा वो प्रकृति के नियमों के अनुसार निकलेगा, उस पर मेरा कोई अधिकार नहीं है,
उस पे मेरा नियंत्रण उस पे मेरा नियंत्रण नहीं है।
नियंत्रण नहीं है, लेकिन अधिकार है, मतलब हक है, बिल्कुल है। तो ये अगर हमको समझ में आ, आ जाएगा ना, तो फिर हमको ये कर्मण्येव अधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, इस श्लोक का अर्थ समझ में आ जाएगा। हमको लोगों ने गलत बताया कि आप कर्म तो कर सकते हो लेकिन उसका जो फल है उसे छोड़ देना है। अरे क्यों छोड़ देना है? वो फल की आशा से, इच्छा से ही तो हम कर्म कर रहे हैं ना।
हम्म।
हम जाकर के नौकरी क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमको महीने के अंत में वेतन मिलेगा।
सैलरी। हम्म।
<laughs> तभी तो हम करते हैं ना काम, नहीं तो क्यों करेंगे?
राइट।
लेकिन मेरी अगर कंपनी है तो मैं कहूंगा कि देखो राम, मेरे यहाँ के काम करो, कर्म करो, लेकिन उसका जो फल है ना उसकी आशा मत करो, इच्छा मत करो, यानी क्या काम करो मैं तनख्वाह नहीं दूंगा, ऐसा थोड़ी होता है।
हम्म।
<laughs> ऐसा होगा क्या?
हम्म, राइट।
ऐसे चलेगी नहीं ना दुनिया, कैसे चलेगी?
हम्म।
तो ये कर्म के फल पर आपका अधिकार यानी राइट अवश्य है, कर्म के फल पर आपका अधिकार यानी नियंत्रण बिल्कुल नहीं है, ऐसा है, ठीक है। तो हमने क्या करना है, केवल हमारा कर्म जो है उसको ध्यानपूर्वक आनंद प्रकट करते हुए करना है, ठीक है, और उसी में आनंद की प्राप्ति करनी है।
हम्म।
तो कौन सा कर्म करना है जिसमें मुझे आनंद आता है, वही कर्म करना है,
हम्म।
ठीक है। और उससे हमको जो वेतन मिलेगा वो वेतन प्रसाद रूप में उसका स्वीकार करना है। जैसे हम मंदिर में जाते हैं ना, मंदिर में जाने के बाद हमको जो पुजारी होते हैं, शास्त्री जी होते हैं, वो आपको प्रसाद देते हैं।
अच्छा।
हम्म?
हम्म।
तो हम ऐसा तो नहीं कहते ना पंडित जी से कि पंडित जी मुझे इतना ही क्यों मिला, वो बाजू वाले आदमी को ज़्यादा क्यों मिला, ऐसा नहीं बोलते,
हम्म। हम्म।
बराबर है।
हम्म।
और उसमें कुछ खोट भी नहीं निकालते हैं। महाराज आज हलवे में चीनी कम हो गई, <laughs> थोड़ा अचार दे ही दो, ऐसा नहीं बोलते।
हम्म। राइट।
उसको हम सुधारने का प्रयत्न नहीं करते।
हाँ, क्योंकि जो हमको मिला कि
यानी पहला जो है कि हमें संतोष है कि हमें प्रसाद मिला, <laughs> अभी आरती हो गई, मंदिर बंद होने से पहले हम पहुंच गए और हमको प्रसाद मिल गया, इसी से हम संतुष्ट हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
फर्स्ट ब्लेसिंग, पहली कृपा ये हो गई कि प्रसाद मिला। दूसरी कृपा ये हुई, मतलब उसके बाद में तो हमने उसके ऊपर खोट निकाली नहीं ना, मुझे कम मिला है आपको ज्यादा मिला है, इसके बारे में कोई कंप्लेंट नहीं है।
राइट।
हुँ?
हम्म।
उसके बाद में उसमें यह ऐसा होना चाहिए था वैसा होना चाहिए था, उसके बारे में कोई कंप्लेंट नहीं है।
हम्म।
और जितना मिला होगा, थोड़ा सा भी अगर मिला होगा, आधा लड्डू अगर मिल गया ना, तो उसमें से भी एक टुकड़ा छोटा सा निकाल करके हम किसी और को देंगे, ये लो भाई मैंने बालाजी तिरुपति के पास गया था, वहां से मेरे को इतना प्रसाद मिला और इसका थोड़ा सा आप ले लो।
हम्म। वो ऐसा कॉन्सेप्ट, वो कौन सा कॉन्सेप्ट रहता है कि भगवान का प्रसाद जितने लोगों को मिल जाए वो उतना भला है।
ऐसा होता है ना। हाँ अच्छा है, बराबर है ना।
हम्म।
अभी ऐसा अपने पूरे जीवन की ओर देखो,
हम्म।
ठीक है। तो मुझे मनुष्य जन्म प्राप्त हुआ है, फर्स्ट ब्लेसिंग, प्रसाद मिल गया, ठीक है। मेरी सारी इंद्रियां काम कर रही हैं, मेरा मन काम कर रहा है, दूसरा ब्लेसिंग, ठीक है। उसके बाद में मुझे दो समय खाना मिल रहा है, मेरे लिए अच्छा घर है, मेरे लिए अच्छी नौकरी है, मेरी पत्नी अच्छी है, मेरा बच्चा अच्छा है, सब कुछ अच्छा है। सारे कितने ऐड करते जाओ ब्लेसिंग्स को। हमारा, हमारी समस्या क्या है राम, कि हमें जो प्राप्त होता है, हमेशा प्राप्त होता है ना, उसके बारे में हमारे मन में कोई किसी प्रकार के ग्रैटिट्यूड की भावना नहीं होती है। उपकृतता कहेंगे उसको।
हम्म। मतलब वो हम्म।
कृपा दृष्टि जो होती है ना, उसके बारे में मेरे मन में संतोष नहीं होता है, उसके बारे में मेरे ध्यान में नहीं आता। और जो नहीं होता है उसके पीछे मेरा मन भागता है।
हम्म।
कैसे होता है देखो, जैसे बचपन में, अभी ये बच्चा छह साल का है ना अपना, उसका अगर एक दांत टूट गया, हम्म, फिर क्या होगा, जहां वो दांत टूटा है वहां उसकी जीभ जाती है, बाकी जगह नहीं जाती, जहां जो टूटा होता है ना वहां जाती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसी प्रकार से मेरे जीवन में जो नहीं है, जो मुझे चाहिए है, उस पर मेरा मन हमेशा जाता है। जो है उसके ऊपर मेरा मन जाता ही नहीं, क्योंकि तो है।
हम्म।
ऐसा होता है, बराबर है ना?
एग्री।
तो अगर हमारे जीवन का ये जो दृष्टिकोण है उसको हम अगर ठीक कर लेते हैं,
राइट। हम्म।
if our point of view is corrected, यानी क्या हो गया कि हमारा जो मन था उसको हमने रीसेट किया।
हम्म।
इस प्रकार से हम अगर जीवन की ओर देखेंगे तब हमें पता चलेगा कि हमारे जीवन में जो हमें प्राप्त हुआ है वो ईश्वर की कृपा है, और हम इस प्रकार से कृतकृत्य होकर के और भक्ति भाव से ऐसा कहेंगे कि हमको ये बहुत अच्छा मिला है जीवन, ठीक है।
हम्म।
और फिर इससे हम क्या करेंगे कि हमको जो प्राप्त है उससे थोड़ा बहुत हम लोगों को भी देने का प्रयत्न करेंगे, है ना।
राइट।
इस प्रकार से अगर हमारा जीवन चलेगा तो उसमें हमें असीम आनंद का अनुभव आ सकता है, आ सकता है, और हर व्यक्ति को आ सकता है।
हम्म। राइट।
और ये आनंद सबको मिले और हमारे मन से अन्यत्व की भावना पूरी तरह से चली जाए,
हम्म।
सारे जगत को हम हमारा ही विस्तार है ऐसा देखें, सारे जगत को हम मैं की परिभाषा में सम्मिलित कर लें।
हम्म।
जिस वस्तु को मैं मैं के बारे मैं के रूप में जानता हूँ उस पर मेरा स्वाभाविक प्रेम होता है, उस पर मुझे प्रेम करना नहीं पड़ता है। मेरा जो बेटा है उस पर मैं प्रेम करता नहीं हूँ, उसके बारे में मेरे मन में प्रेम है क्योंकि उसको मैंने मैं में सम्मिलित किया हुआ है।
राइट।
समझ में आ रहा है?
हम्म।
जो मैं होता है ना, उस मैं पर ना कुछ हिंसा हो सकती है, ना उसके बारे में किसी प्रकार के अन्यत्व की भावना हो सकती है, उसके बारे में केवल मन में प्रेम की भावना हो सकती है।
हम्म।
जब मुझे ये सही तरह से समझ में आता है कि राम मुझसे बात कर रहा है लेकिन मेरे छोटे भाई जैसा ही है जागृत अवस्था में, जब हम दोनों सो रहे होते हैं
हम्म। हम्म।
तब कुछ फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर मेरे अलावा कुछ भी नहीं है। जो कुछ भी मुझे मेरे अलावा है, मुझसे अन्य है, ऐसी प्रतीति हो रही है, वो केवल मेरे मन में उसका जो प्रतिबिंब पड़ा है उसी के रूप में मुझे अनुभव में आ रहा है।
राइट।
बाहर का जगत मेरे मन का प्रतिबिंब है। बाहर का जगत जैसा है वैसा मुझे नहीं दिखता है। बाहर का जगत मुझे मैं जैसा हूं वैसा दिखता है।
हम्म।
समझे ना?
हम्म।
यानी मैं तो एक ही हूँ, लेकिन जब राम मुझे देखता है तो उसे लगता है कि हाँ भैया मेरे बड़े भाई।
हम्म।
मेरी पत्नी जब मुझे देखती है तो वो कहती है कि ये मेरा पति है। मेरे बच्चे जब देखते हैं वो कहते हैं कि ये मेरा हमारा पिता है।
हम्म।
और हमारे पिताजी जब देखते हैं वो कहते हैं ये तो मेरा बेटा है।
हम्म।
अब मुझे बताओ कि मैं चार हो गया, मैं तो एक ही हूँ, लेकिन चारों ने अलग-अलग रूप से उनको देखा क्योंकि उन्होंने अपने आप को मेरी तुलना में in my relation, in in relationship with me कुछ मान रखा है,
राइट। हम्म।
तो उस मान्यता पर आधारित है कि वो मुझे किस तरह से देख रहे हैं, ठीक है ना।
राइट।
तो ये जो मान्यता है वो, और उस मान्यता पर आधारित मैंने जो जगत का दर्शन किया है वो, वो एक दूसरे के ऊपर निर्भर है। यानी राम मेरा भाई क्यों है? क्योंकि मैंने उसको अपना भाई माना है।
राइट।
तो राम मेरा भाई क्यों है?
मतलब कि आपने हम्म।
कि मैं उसका भाई हूँ। मैं उसका भाई क्यों हूँ? क्योंकि वो मेरा भाई है।
हम्म।
बताओ, है ना, एक दूसरे के ऊपर अवलंबित।
Right, right.
लेकिन सत्य क्या है? सत्य तुम हो। अगर तुम ही नहीं तो ये जगत भी नहीं, न राम, न पिता, न पुत्र, न पति।
हम्म।
समझ में आया?
राइट।
तो यहाँ तुम्हारे अलावा कोई नहीं।
हम्म।
तत्वमसि, वो तुम हो। एक ही तत्व है इस जगत में, केवल एक ही तत्व है।
हम्म।
अगर वो तत्व नहीं होगा तो ये जगत नहीं हो सकते, ये अनुभव नहीं हो सकते,
राइट। राइट।
ठीक है। तो
अगर जो मैं ही नहीं रहूँगा तो मैं फिर एक्सपीरियंस क्या करूँगा?
एग्जैक्टली, तो यहाँ पे उसके अलावा कुछ है ही नहीं, क्योंकि उसके अलावा तुम्हें किसी भी वस्तु का कुछ भी अनुभव नहीं, अनुभव केवल उसी का है।
हम्म।
इसको कहते हैं अद्वैत,
ओके।
नॉन ड्यूअल, ठीक है। तो हमें अनुभव केवल अद्वैत का ही होता है। अद्वैत के आधार पर ही द्वैत का अनुभव हो रहा है ऐसा प्रतीत होता है, ठीक है। और जब तक हमारे मन ने द्वैत को सत्य मान रखा है तब तक हमारे मन में भय आता ही रहेगा। जब मुझे पता चल गया कि ये द्वैत का जो अनुभव है ये केवल स्वप्नवत है, तो सपने से जागने के बाद में मैं डरूँगा क्या? नहीं डर सकता।
हम्म।
तो इस जागृतावस्था के द्वैत के अनुभव से जाग कर करे में जाग करके मैं अगर अद्वैत में स्थित हो गया, उसके बाद में द्वैत के जगत से मुझे किसी प्रकार के भय का अनुभव होगा? नहीं हो सकता।
नहीं। राइट। हम्म।
डर के आगे जीत है, द्वैत के आगे अद्वैत है, ऐसा है राम जी। समझ में आया?
तो मतलब टेक अवे मतलब मतलब अ, अगर जो मैं समराइज करूँ।
इसके ऊपर चिंतन करना है। देखो अभी हमने सुना इसको, तीन बात करनी है अपने को, तीन चीजें, श्रवण, मनन, निदिध्यासन, ठीक है।
हम्म,
श्रवण यानी सुन लिया, सुन लिया, अपने को ठीक लगा, हाँ ठीक है, it makes sense, ठीक लग रहा है, आप जो बोल रहे हो ना मेरे को सही लग रहा है, बराबर है।
सुन लिया।
हम्म,
फिर उसके ऊपर मनन करना। अभी क्या होगा, अभी तो ठीक लग रहा है एक घंटे में, लेकिन जब यहाँ से फ़ोन कॉल से चले जाओगे उसके बाद में मेरे मन में सौ प्रश्न आएँगे, अरे यार ये उन्होंने बोला ये ऐसा नहीं लग रहा है मेरे को, डाउट आएँगे, शंकाएँ उपस्थित होंगी हमारे मन में, हुँ?
हम्म, हम्म, राइट।
संदेह निर्माण होंगे। तो उन संदेहों का निराकरण करना है, उसको कहते हैं मनन।
हम्म,
मनन। और उसके बाद में मनन करने के बाद में संदेह सारे चले गए, फिर ये तय हो गया, मेरे मन ने अभी इसको पूरी तरह से ग्रहण कर लिया है कि हाँ यही सत्य है, जो मैंने सुना वो सत्य है, मनन के बाद, ठीक है।
हम्म, हम्म,
उसके बाद में उस सत्य में स्थित रहना, उसको कहते हैं निधिध्यासन। उसी के ध्यास में, उसी के ध्यान में हमेशा रहना है, उसी को कहते हैं ध्यान। तो ध्यान करना नहीं होता है, ध्यान में रहना होता है।
हम्म,
किस ध्यान में रहना होता है कि हाँ मुझे द्वैत का अनुभव आ रहा है, लेकिन मेरा जो स्वरूप है, मेरा जो शुद्ध आत्मस्वरूप है, वो केवल अद्वैत ही है, उसमें द्वैत का केवल आभास हो रहा है, आभास हो रहा है। कब तक हो रहा है? जब तक मेरे इंद्रियाँ जागृत है तब तक।
राइट। सो गया तो चलेगा।
सो गया तो चले गए, चले गए ना। तो ये अगर समझ में आ गया ना एक बार, एक बार इसको ठीक तरह से हम समझ लेंगे तो हमारे जीवन से भय हमेशा के लिए चला जाएगा।
हम्म,
अभयम, अभय, पूरी तरह से अभय, ऐसा है।
अब हम्म, ओके।
ठीक है, ठीक लग रहा है?
हाँ हाँ। ठीक है तो सर, हाँ सर, अ, अभी जैसे आपने बोला ना कि जो मनन करते हैं, मनन करते समय आपको डाउट्स आएँगे, सो
तो फिर अभी चिंतन होता है हमारा हर शनिवार रविवार कुछ ना कुछ कार्यक्रम होता है, तो फिर आना है हर शनिवार रविवार और फिर ऐसे प्रश्न पूछने।
ओके।
फिर क्या होगा कि हमारे प्रश्नों से हमें जो समाधान मिलता है, उत्तर मिलता है, वो और लोगों को भी उसका काम हो, you know, उसके उनके काम आ सकता
राइट। अच्छा, हाँ सर, ये मैं बोल रहा था कि अ, ये अभी मतलब बीच में मैंने सवाल किया था, एक मन और अ, मन और ब्रेन और सोल, ठीक है, तो इसमें मैं बहुत कंफ्यूज होता हूँ।
है। ये सारे शब्द हैं, ओके।
हम्म,
शब्द जालम महारण्यम, शब्दों का जो जाल है ना, ये महारण्य है, घना जंगल, उसमें फंसना नहीं है।
हम्म, ओके। हम्म,
समझने की कोशिश मत करो, अनुभव करो। अनुभव किस बात का हो रहा है देखो, फंडामेंटल, बिल्कुल मूलभूत है। हाँ, मुझे बताओ कि हमें हमारे मन में कभी भी किसी भी समय किसी भी प्रकार का संदेह होता है कि मैं हूँ या नहीं हूँ?
हम्म,
आज तक अपने पत्नी से कभी पूछा है क्या, यार ये सुनते हो, जरा देखो तो मैं यहाँ हूँ कि नहीं हूँ, ऐसा कभी पूछा है?
हम्म, नहीं।
हमारे होने के बारे में किसी भी प्रकार का कोई संदेह नहीं, नो डाउट, ठीक है? और किसी भी प्रकार का कोई विकल्प नहीं है, यानी मैं हूँ या मैं नहीं हूँ,
हम्म। हम्म। हम्म,
ऐसा मेरे मन में कभी प्रश्न आता है?
नहीं।
नहीं आ सकता।
मैं हाँ।
तो केवल यही सत्य है।
राइट।
इसके अलावा मेरे मन में जो कुछ भी आता है वो केवल मेरे मन की कल्पना है, क्योंकि वो आती है जाती है, आती है जाती है, यानी क्या कि है और नहीं है, है और नहीं है।
हम्म।
लेकिन जो है और नहीं है दोनों को जानता है, वो कभी नहीं होने की कोई संभावना ही नहीं है। जो है और नहीं है के परे है वो मैं हूँ, वो तुम हो, तत्वमसि, दैट you are, और वही सत्य है।
हम्म।
उसके अलावा जो कुछ भी अनुभव हो रहा है वो सारा का सारा प्रतीत हो रहा है, लेकिन सत्य नहीं है, इसलिए उसको मिथ्या कहते हैं। यानी जिस प्रकार से मृगजल होता है ना, मिराज,
हम्म, मिराज।
मृगजल जो होता है वो दिखाई देता है, ऐसा लगता है कि वहाँ पानी है, लेकिन पानी होता नहीं है, है ना?
होता। हम्म।
या फिर आकाश जो है वो नीला दिखता है,
हम्म। हम्म।
लेकिन वो नीला केवल दिखता है, वो होता नहीं, नीला नहीं होता, वो काला ही होता है।
हम्म। हम्म।
या फिर हमें इंद्रधनुष दिखता है,
राइट।
दिखाई तो देता है लेकिन होता नहीं है।
हम्म।
तो इस प्रकार से ये जगत जो है वो केवल आकाश ही है, उसमें आकृतियाँ दिखाई दे रही हैं, क्योंकि वो जो इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स हैं वो एक दूसरे के साथ नृत्य कर रहे हैं, ठीक है?
मूव कर रहे हैं। हम्म।
और उनका अनुभव मुझे मेरे अंदर हो रहा है, केवल अनुभूति के रूप में,
हम्म।
संवेदना के रूप में।
हम्म।
ऐसा का ऐसा अनुभव नहीं हो रहा है। यानी मैं अगर इस फोन को देख रहा हूँ तो ये फोन ऐसा का ऐसा मेरे आँखों में नहीं जा रहा है, अगर चला जाएगा तो मैं अंधा हो जाऊँगा।
हम्म।
तो इसकी केवल प्रतिमा मेरे मन में मुझे अनुभव हो रही है, लेकिन फोन तो बाहर है।
हाँ, मतलब राइट। हम्म।
और ये मेरे मन में जो प्रतिमा है और ये फोन, ये दोनों एक दूसरे पर अवलंबित है, ठीक है?
हम्म। हम्म।
ऐसा मुझे जब तक पूरी तरह से अच्छी तरह से दृढ़तापूर्वक समझ में नहीं आता है तब तक मैं ये द्वैत की दुनिया में फंसा रहूँगा। और फिर मैं इसको पकड़ो इसको छोड़ो, ये मेरे को चाहिए ये मेरे को नहीं चाहिए, इससे मुझे बहुत प्यार है लेकिन इससे मुझे बहुत घृणा है, इस धर्म का है तो मेरा भाई है, उस धर्म का है तो मेरा दुश्मन है, ये दुनिया चलती रहेगी।
हम्म। हम्म।
इस प्रकार का जगत, मिथ्या जगत,
हम्म।
रामायण काल में भी था, उस समय भी रावण था, दस सर थे उसके, हम्म?
हम्म। हम्म। हम्म।
महाभारत में भी था।
हम्म।
यानी अच्छाई और बुराई, सत्य और असत्य, हम्म?
हम्म,
इस प्रकार का जगत हमेशा से रहा है ना। रामायण से भी पहले चले जाओ, सत्य युग में चले जाओ।
राइट। हम्म,
सत्य युग में वो भक्त प्रहलाद था।
हम्म,
भक्त प्रहलाद के समय हिरण्यकश्यपु उसका बाप ही राक्षस था, है ना।
हिरण्यकश्यप। हम्म, राइट।
बाद में राम के समय में रावण, कुंभकर्ण जैसे राक्षस थे।
हम्म,
कृष्ण के समय में दुर्योधन, दुशासन, शकुनी, कंस, इस प्रकार के राक्षस थे। हुँ?
राइट। हम्म,
आज के दिन में हम हैं। <laughs> कहाँ कुछ बदला है?
हम्म,
ऐसा ही है। इसी प्रकार से जगत ऐसा ही रहता है, ठीक है। और वो किसने देखा था? राम को किसने देखा? कृष्ण को किसने देखा? मैंने तो नहीं देखा,
नहीं देखा।
नहीं देखा ना। लेकिन कृष्ण मेरे हृदय में है ना। कृष्ण का जो अस्तित्व है, कृष्णा कॉन्शियसनेस जिसको कहेंगे, वो कृष्णा कॉन्शियसनेस तो मेरे अंदर है।
हम्म,
कृष्ण के बारे में मैं समझ कैसे रहा हूँ? केवल उसके प्रतिबिंब के रूप में। यानी कृष्ण बाहर थोड़ी है, कृष्ण मेरे अंदर ही है।
हम्म,
अर्जुन कहाँ है? वो भी बाहर कहाँ है? वो मेरे अंदर ही है। दुर्योधन कहाँ है?
हम्म,
<laughs> वो भी मेरे अंदर ही है।
ओके।
तो हमको क्या करना है कि हमारे अंदर के जो दुर्योधन दुशासन है उनको हमने हटाना है,
हम्म, हम्म,
ठीक है। और हमारे अंदर जो कृष्ण है उसको वहाँ पे प्रस्थापित करना है।
हम्म,
वो जब हम करेंगे तो हमारे मन से भय पूरी तरह से निकल जाएगा।
हम्म,
तो भय को हटाने के लिए केवल यही तरीका है, अगर हम कौन है ये अपने आप में अंदर से समझ लेंगे और उस समझ पर, उस कन्विक्शन पर अगर हम पूरी तरह से डटे रहेंगे तो फिर भय पूरी तरह से चला जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से सभी लोगों का भय इसी देह में <laughs> जब तक हम हैं तब तक इसी जीवन में पूरी तरह से चला जाए, इसी प्रार्थना के साथ हम हमारा कार्यक्रम आज के लिए समाप्त करते हैं।
राइट। हम्म।
धन्यवाद।